अन्मोल विचा Moravichate Positive Quartz जिएन में हमेसा शकर आपमोई सोन्स को जिनम देते हैं यह हमें सफलता की मांग पर बढ़ने को प्रेरित करते हैं यानि जीवन में वही लोग अक्सेुज सफल होते हैं जिए Positive Quartz के मांग में चलते हैं तो आईए हम यहाँ ऐसे कोस्पास्टी कोर्ट्स आपके भी शेयर कर रहे हैं जिने पढ़कर आप भी पेनरा ले सकते हैं और जिएर में आगे बढ़ सकते हैं तो चलिए इन पास्टी कोर्ट को जानते हैं नमबर वन इस दुरिया में माही ऐसी होती है जो निश्चास जीवन बर आपको चाहती है और कभी भी अपने संतान को दुखी नहीं देख सकती है इसलिए हम सभी को अपनी मा के सम्मान में कभी भी कमी नहीं लानी चाहिए अकसर हमें लगता है कि हमारे पिता हमें हमेशा डाटते हैं यह हो सकता है कि हमें ऐसा लगता है लेकिन कभी भी उनकी डाट हमें किसी बात के लिए होती है यह जरूर सोचना तो पता लगेगा कि वे हमारे भविस की चिंता को लेकर ही डाटते हैं तो कभी भी हमें पिता जी की बातों का बुरा नहीं मालना चाहिए जब हम छोटे होते हैं तो हमें लगता है कि हम बड़े होकर खुब दूर जाकर खुब कमाएंगे लेकिन जब हमारे उपर अपने परवार को चलाने की जिम्मेदारी आ जाती है तो हम फिर अपना वही घर यात करते हैं कि वहां हमें वो सक्षुदा मिली होती है जो हमें खुद जुटाना पड़ता है इसलिए हमें अपनी मात दूनी को कभी भी नहीं भूलना चाहिए 5. जब हम अपने गाउं में तो अपनी भाषा का मात उतना नहीं समझ पाते हैं लेकिन जब बड़े होकर दूर प्रदेश जाकर कमाने लगते हैं तो वहां अपनी भाषा में बोलने वाले लोग और अपनी भाषा प्यारी लगने लगती हैं इसलिए हमें अपनी मात लूने से हमेशा लगाओ रखना चाहिए हो सकता है हम बहुत कमाते हैं लेकिन जब जो बेती जितना अधिक कमाने लगता है वा लोगों की पहुंच से दूर होता चला जाता है फिर उसे जिन्दिगी की वो तमाम अनगों का लाज नहीं ले पाता है जो लोगों से मिलती है इसलिए हमें चाहे कितने भी बड़े वेक्ते क्यों ना हो जाए लेकिन लोगों से लगाओ और लोगों का साथ नहीं छोड़ना चाहिए जिन्दिगी में कभी भी किसी भी मोर पर रिस्तों की अहमियत ही इंसान की जरूरत होती है और यदि हमारे जिन्दिगी में कोई रिस्ता ना हो तो लाग चाहे लोगों के बीच में हुए नी तो खुद को अकेला महसूस करते है इसलिए हमें अपनी रिस्तों को बहुत ही अच्छे ठंगते निभाना चाहिए जो वेकि दोसरों की मदद के लिए हमेसा आगे आता है उसे निश्चित ही अपनी जिन्दगी में लाग परिसानी आजाए लेकिन वह विस्वित नहीं हो सकता है क्योंकि उसे अपनी इन परिसानी से मदद के लिए कोई न कोई जरूर आजाएगा इसलिए हमें अपनी जिन्दगी में जब भी मौका मिले दूसरों की भलाई करने से कभी चोपना नहीं चाहिए नमबर एट यही हमें कोई अपना ना मानता हो और ना ही हमारे बातों पर कभी सहमत होता हो तो कोई बात नहीं लेकिन जब जो दूसरे दूसरों के मदद के लिए कर रहे हो उसे कभी नहीं चोड़ना चाहिए कि यही हमारी मदद करने की भाना एक दिन सब को अपने favor में जरूर लेगी किये गए हर कार के मतले हमें लाब हो ये जरूरी नहीं है हमारे किये गए कारों को आगे चलकर फायदा हो मन में ऐसी भावना रखकर हमें कारों को करना चाहिए लोगों को सला यानि advice देना बहुत ही आसान होता है लेकिन जब करने की बारी आती है तो हमें फिर उस कारों को करने में कोई interest नहीं ही रहता इसलिए हमें अपनी life में दोसरों को समझाने से अच्छा खुद उन कारों पर अमल करना चाहिए लोग जितना हमसे अपेच्छा करते हैं उससे ज़्यादा ही हमें उन अपेच्छाओं पर खारा उतरने का प्रयाज करना चाहिए क्योंकि अउसर सब के लिए समान होते हैं तो उन अउसरों का हमें भरपूर फायदा उठाना चाहिए अगर हम आलस से करना चोड़ें तो हमारी जिंदिगी आदी परेशानिया ऐसे ही खतम हो जाएंगी अगर हम सभी अपनी लाइफ का अव्डिस्ट बनाएं तो निश्चित ही अपनी जिंदिगी का महत समझ में आ सकता है और अपनी लाइफ में हमें तरी लगने लगती है अच्चेत से सोच कर उसे दूर करने का प्रयास करें तो यही अलोचना करने वाले लोग हमारे सचे माग डरसर हो सकते हैं जरूरी नहीं हर इंसान हर सुक्सुदा में पैदा हुआ हो लेकिन जो अपने कर्मों पर विश्वास करते हैं वे निश्ची थी अपने कर्मों के बल पर दुने के सारी सुक्सुदा जुटा सकते हैं नबर सेश्टीन हारने का डर सबकों होता है लेकिन जो इन हार की परवानी करता है वे निश्ची थी अपनी लाइफ में जरूरी सक्सस होता है इसलिए हमें कभी भी अपने मन में हार का भय नहीं रतना चाहिए तो आपको इंपोस्टिव कोट से पेला लेनी चाहिए और जिवन में आगे बने का रासा फस्से बनाना चाहिए तब ही सफर जिवन बना सकते हैं